Hey goldies welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ 2024 में आई सीरीज़ शो टाइम। तो चलिए without wasting of time series का एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं। तो सीरीज़ स्टार्ट होती है माइका नाम की लड़की से जो एक मूवी देखकर आई थी। एक्चुअली महिला एक मूवी की क्रिटिक है और आज इससे बॉस की तबीयत ख़राब थी, इसलिए उसका बॉस माहिका से कहता है कि आज मूवी का रिव्यू दे दे। अब यह सुनकर माहिका काफ़ी खुश हो जाती है क्योंकि वह पहली बार मूवी का रिव्यू देने वाली थी, लेकिन तब भी उसका बॉस उसे बताता है कि रिव्यू देने से पहले वह एक बार तरुण से मिले, जिसके बाद माहिका तरुण से मिलने जाती है और तरुण उसे बताता है कि उसे मूवी को फोर स्टार देने होंगे, साथ ही उसे मूवी की बहुत ज़्यादा तारीफ भी करनी होगी। अब यह सुनकर माई का माहिका काफ़ी शौक में, एक्चुअली वह मूवी रघु खन्ना की है जो कि एक काफ़ी फेमस प्रोड्यूसर था और वह चाहता है कि किसी भी हालत में उसकी मूवी का रिव्यू अच्छा हो, इसलिए उसने सारे क्रिटिक्स को एक मोबाइल गिफ्ट किया था ताकि वह उस मूवी की तारीफ़ कर सके। अब माहिका को भी मोबाइल मिलता है और उसे तरुण कहता है कि आज मूवी की काफ़ी तारीफ़ करे, लेकिन माहिका तो यह बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, लेकिन फिर भी वह इसके लिए मान जाती है क्योंकि माहिका का बॉयफ्रेंड जो है वो पृथ्वी को जो पृथ्वी जो कि रघु के स्टूडियो में काम करता है और पृथ्वी उसे यही समझाता है कि जैसा रघु कहता है वैसा ही कर कर करे, अगर उससे कुछ उल्टा सीधा कर दिया तो खामखा प्रॉब्लम हो जाएगी। जिसके बाद माहिका भी उस बात मान लेती है, लेकिन जब वो रिव्यू दे रही थी, मूवी की तारीफ़ कर रही है, तो उसे वह बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती और वह सबको बता देती है कि वह मूवी एकदम घटिया है। साथ ही उस मूवी का अच्छा रिव्यू देने के लिए उसे मोबाइल भी मिला है, जिसके बाद यह न्यूज़ हर तरफ वायरल हो जाती है। तो वही हम रघु खन्ना को देखते हैं जो आज बहुत खुश था क्योंकि आज उसके विक्टर स्टूडियो के चालीस साल पूरे होने वाले थे, इसलिए रघु डिसाइड करता है कि वह बहुत बड़ा फ़ोटो शूट करेगा। उससे पहले रघु अपने सेट पर जाता है, यास्मीन से मिलता है। अब यास्मीन की बात करें तो यास्मीन उस मूवी की हीरोइन थी और साथ ही उसकी गर्लफ्रेंड कि जिसके बाद रघु अपने स्टूडियो जाता है जहाँ पर उसके पापा विक्टर आते हैं। विक्टर और रघु के बीच में बिल्कुल भी नहीं बनती क्योंकि विक्टर का कहना था कि मूवी से एक इमोशन होती है, उसे धंधा मत बनाओ, लेकिन रघु का कहना था कि उसके लिए बस अपना प्रॉफिट मायने रखता है। अब इसी बात पर उन दोनों में थोड़ी लड़ाई हो जाती है और विक्टर रघु पर नाराज़ हो जाता है, जिसके बाद रघु अरमान नाम के एक स्टार से मिलने जाता है क्योंकि वह चाहता था कि अरमान उसकी अगली मूवी में काम करे, लेकिन अरमान इसके लिए तैयार नहीं था। लेकिन रघु उसे अपनी बातों में ऐसा इम्प्रेस करता है कि अरमान उसके साथ काम करने लिए मान जाता है। तो वही रघु को पता चल गया था कि माहिका ने उसकी मूवी को नेगेटिव रिव्यू दिया था, जिसके लिए वह माहिका पर काफ़ी गुस्सा हो जाता है और वह उसे बॉस से जॉब से निकाल देता है। अब जैसे यह बात माहिका को पता चलती है तो वह काफ़ी ज़्यादा उदास थी। माहिका यह बात अपने भी अब बॉयफ्रेंड पृथ्वी को बताती है और पृथ्वी का भी यही कहना था कि माहिका को पंगा नहीं लेना चाहिए था। जिसके बाद माहिका अपने घर जाने लगती है। तभी उसके पास एक कार आती है। एक्चुअली वह कार विक्टर के विक्टर ने उसके लिए भेजी थी क्योंकि विक्टर माहिका से मिलना चाहता था। वह माहिका को मिलने के लिए बुलाता है और उसे पूछता है कि अगर उसके हाथ में पावर होती तो वह आज के सिनेमा में क्या चेंज कर जिसके लिए माहिका कहती है कि हमारे जो पुराना सिनेमा पुरानी सिनेमास थे, उनमें एक मैजिक था और अगर उसके पास पावर होता तो वो उसी मैजिक को वापस लाने की कोशिश करती। अब यह सुनकर विक्टर उसकी बातों में काफ़ी इम्प्रेस हो गया था। तो वह रगी हम रघु को देखते हैं जो आज की पार्टी की तैयारी कर रहा था। तभी तो विक्टर को कॉल करता है कि उसे पार्टी में इनवाइट करता है क्योंकि उनके घर भले ही कितने प्रॉब्लम्स ना हो, लेकिन मीडिया के सामने यह बात नहीं आनी चाहिए। विक्टर भी उस पार्टी में चला जाता है, लेकिन उस पार्टी में वह काफ़ी ज़्यादा अपसेट था। कुछ टाइम बाद वह खुद को ख़त्म कर, कर लेता है। यहाँ पर हमें पता चलता है कि विक्टर को कैंसर था और वह उस बीमारी का काफ़ी तंग आ गया था, इसलिए विक्टर ने खुद को ही ख़त्म करने का ही समझा। तभी वह रघु को देखते हैं जिसके जिसने अपने पापा के जाने का बिल्कुल भी अफसोस नहीं था। वह यामिनी से कहता है कि उसके पापा ने भी कभी उसे टाइम नहीं दिया, लेकिन आज से सब कुछ उसका है। यह बोलते हुए रघु यामिनी के साथ इंटीमेट हो जाता है, लेकिन बाद विक्टर की लॉयर आती है और उसको सबको वहाँ पर बुलाते हैं, जिसके बाद वो विक्टर की व्हील पढ़ने लगते हैं, जिसमें विक्टर ने लिखा था कि विक्टर की वाइफ सारिका को उसका सी फेसिंग बंगलो और हर साल रुपए एक करोड़ मिलने के, जिससे बाद विक्टर ने लिखा था कि उसकी एक पहली वाइफ थी देविका और उन दोनों की एक बेटी थी, लेकिन विक्टर ने बाद में अपनी पहली वाइफ को छोड़ दिया था। लेकिन अब विक्टर को एहसास हो गया था कि उसने अपनी फर्स्ट वाइफ और बेटी के साथ काफ़ी गलत किया था, इसलिए विक्टर ने फैसला किया है कि वो विक्टर स्टूडियो अपने पोती के नाम करेगा और उसकी पोती कोई और नहीं बल्कि माहिका है। अब यह सुनने के बाद रघु काफ़ी शौक में था। वही जब माहिका को बीस न्यूज़ न्यूज़ का पता चलता है तो वो काफ़ी शौक थी। वह अपनी माँ को कॉल करती है और उसकी माँ से बत, माँ उसे बताती है कि विक्टर माहिका के नाना जी थे। उन्होंने माहिका की नानी से नानी को इसलिए छोड़ा था क्योंकि वो उन्हें बेटा नहीं दे पाई। अब यह सुनकर माहिका भी शोक में थी क्योंकि वह समझ नहीं पा रही थी कि वह इस सब पर कैसे रिएक्ट करे। तो वही विक्टर का साथी माहिका को अब स्टूडियो में बुलाता है ताकि वह का, उसे उसका काम सौंप सके। जैसे कि माहिका वहाँ पर जाती है, सारे मीडिया वाले आकर उससे कन्विंस करने लगते हैं, जिससे माहिका काफ़ी ज़्यादा डर गई थी। लेकिन वहाँ पर विक्टर का साथी वीरेन आता है और माहिका को सब कुछ समझाने लगता है। तो हम वही हम रघु को देखते हैं जो किसी भी तरह करके इस बिल को चेंज करना चाहता था, लेकिन उसके लॉयर्स बताते हैं कि ऐसा नहीं हो सकता है, जिससे रघु काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। लेकिन तभी यास्मीन मीनू से कहता है कि वह जाकर माहिका से बात करे क्योंकि माहिका इस फील्ड में नहीं थी। वह रघु की बात आसानी से मान जाएगी। अब रघु को भी उसकी बात अच्छी लगती है और वह माहिका से मिलने जाता है। वो माहिका से कहता है कि अगर वह अकेले स्टूडियो को संभालने लगेगी तो नहीं संभाल पाएगी, इसलिए वह माहिका से कहता है कि वह दोनों मिलकर स्टूडियो के लिए काम करेंगे।
अब यह बात सुनकर माइका भी खुश होती है क्योंकि वह काफ़ी भी डरी हुई थी, वह अकेले सब कुछ कैसे संभालेगी। लेकिन तभी रघु कहता है कि मूवीज़ तो बनाएगा और माहिका पब्लिक रिव्यू पर ध्यान देगी। अब यह बात सुनकर माहिका इसके लिए एग्री नहीं करती क्योंकि विक्टर ने उसे कहा था कि वह चाहता है माहिका चाहता है कि माहिका पुरानी फिल्म्स और मैजिक वापस लाए, इसलिए माहिका कहती है कि वह अपने नाना का सपना पूरा करेगी और मूवीज़ वह खुद ही बनाएगी। अब यह बात सुनकर रघु गुस्सा हो जाता है और अपने स्टाफ से कहता है कि वह खुद का अलग स्टूडियो बनाना चाहता है, इसलिए अगर कोई भी उसे ज्वाइन करना चाहता हो तो वह उसके साथ आ सकता है। अब रघु को ऐसा करने पर काफ़ी सारा स्टाफ रघु के साथ चला जाता है। तो वही माहिका काफ़ी परेशान थी क्योंकि वह समझ नहीं पा रही थी कि वह किस तरह से सब कुछ मैनेज करेगी। वीरेन उसे बताता है कि उन्हें जल्दी से अपने मूवीज़ पर काम करना होगा क्योंकि अगर मूवीज़ नहीं आएगी तो पैसे भी नहीं आएंगे। जिसके बाद माइका चेक करने लगती है कि स्टूडियोज़ में कौन से मूवीज़ बनने वाले थे, लेकिन रघु के छोड़ जाने की वजह से काफ़ी सारे मूवीज़ कैंसिल हो जाते हैं। जिस पर वर, वरुण माइका से कहता है कि एक मूवी जो उन्हें किसी भी हाल में करनी होगी क्योंकि वह एक मूवी है जो उनके स्टूडियो को बचा सकती है। वह मूवी 57 जो रघु अरमान के साथ करना चाहता था। तो वही माहिका भी फैसला करती है कि वह किसी भी हालत में इस मूवी को बनाएंगी। तो वही पृथ्वी माहिका को बताता है कि सत्या ने उसके ऊपर स्क्रिप्ट लिखी है और अगर वह लोग उसकी स्टोरी के हिसाब से मूवी बनाएंगे तो उनकी मूवी काफ़ी हिट होगी। अब जब माहिका उस स्क्रिप्ट को सुनती है तो उसे भी वह स्क्रिप्ट काफ़ी अच्छी लगती है, इसलिए वो लोग सत्या से बात करने जाते हैं। अब सत्या के बात करने पर माहिका को पता चलता है कि सत्या एक इमोशन पर मूवी बनाना चाहता है। एक्चुअली 1857 एक हिस्टोरिक मूवी थी, इसलिए सत्या चाहता था कि वह मूवी ऐसी हो कि लोगों के दिलों को छू जाए। अब माहिका भी उसे वादा करती है कि वह ऐसी मूवी बनाएंगे जिसके बाद हम रघु को देखते दे है तो जो अरमान से मिलने उसके फार्म हाउस पर जाता है, जहाँ पर अरमान अपनी गर्लफ्रेंड मंदिरा के साथ रह रहा था। अब मंदिरा की बात करते हैं तो मंदिरा भी एक एक्ट्रेस है, लेकिन उसके काफ़ी टाइम से कोई मूवी नहीं आ रहे थे। एक्चुअली यहाँ हमें पता चलता है कि रघु भी 1857 मूवी बनाना चाहता था, लेकिन उसकी स्टोरी अलग थी और उससे काफ़ी सारा मिर्च मसाला था, जिसकी वजह से अरमान कंफ्यूज था कि उसे रघु की मूवी करनी चाहिए या नहीं चाहिए। तो अरमान वीरेन को बताता है कि माहिका उससे मिलना चाहती है और अरमान भी इसके लिए मान जाता है, इसलिए वह जानबूझकर रघु और यामिनी को एक ट्रिप पर भेजता है ताकि वह माहिका से मिल सके। जिसके बाद माहिका और पृथ्वी वहाँ से जाते हैं और अपनी उसे अपनी स्टोरी सुनाते हैं। अब अरमान को तो स्टोरी अच्छी लगती है, लेकिन उसे माहिका पर विश्वास नहीं था। तब माहिका उसे उसकी मूवीज़ के बारे में बताने लगती है और यह देखकर अरमान समझ जाता है कि माहिका उसकी कितनी बड़ी फ़ैन है और वह मूवी को कितने अच्छे से समझ सकती है, जिसकी वजह से वह और सोच में पड़ जाता है, उससे उसकी मूवी करनी चाहिए। ऐसे वह वही हम रघु को देखते हैं जो काफ़ी परेशान हो रहा था क्योंकि अरमान ने अभी तक उसे मूवी के लिए हाँ नहीं कहा था।
तभी हम यामिनी उसे कहती है कि वह मंदिरा को भी एक मूवी दे देता है। एक्चुअली रघु इस मूवी की शूटिंग जर्मनी में करना चाहता था, इसलिए यामिनी उससे कहती है कि वह मंदिरा को भी इस मूवी ये मूवी दे दे, जिसकी शूटिंग जर्मनी में होगी। अब रघु को भी यह आइडिया अच्छा लगता है और वह मंदिरा को मूवी ऑफ़र करता है। लेकिन रघु ने मंदिरा को जो मूवी ऑफ़र की थी, वह मूवी पहले वह यास्मीन को देने वाला था। लेकिन इस बारे में अभी तक यास्मीन को कुछ पता नहीं था। तो वह मंदिरा काफ़ी ज़्यादा खुश थी क्योंकि वह और अरमान दोनों एक साथ शूट पर जाने वाले थे। लेकिन अरमान मीडिया को बताता है कि वह माहिका की मूवी करेगा। अब यह सुनकर रघु काफ़ी गुस्सा था क्योंकि अरमान ने उसे धोखा दिया था। तभी यास्मीन को भी पता चलता है कि वह जो मूवी करने वाला था, वो मूवी अब मंदिरा करने वाली है, जिसकी वजह से यास्मीन भी काफ़ी दुखी होता है। वह बार बार रघु से कांटेक्ट करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन रघु इतना परेशान था कि वह उससे कॉल रिसीव नहीं करता। तो वही हम माहिका को देखते हैं जो अपनी मूवी पर की शूटिंग करती है। उसके हीरो अरमान था तो वही हीरोइन का नाम था मीना। और वो एक आउटसाइडर थी, जिसकी वजह से जब भी मीना की एक्टिंग की तारीफ़ होती तो अरमान को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और वह जानबूझकर मीना को तंग करने लगता है। जैसे कि शूट पर लेट से आना और बार बार रीटेक्स लेना। यहाँ तक कि अरमान माइका से कहता है कि वह मीना को चेंज कर दे, लेकिन माइका कहती है कि वह ऐसा नहीं कर सकती, क्योंकि वह जानती थी कि मीना की एक्टिंग काफ़ी अच्छी है, इसलिए वो उसे रिप्लेस नहीं कर सकती। लेकिन यह सुनने पर अरमान नाराज़ हो जाता है और सेट पर लेट आने का लगता है। तभी वह हम रघु को देखते हैं जो यास्मीन से मिलने आता है, लेकिन यास्मीन रघु से काफ़ी गुस्सा थी, क्योंकि रघु ने उसे ना ही रोल दिया था और ना ही रघु से प्यार करता है। लेकिन रघु यास्मीन से कहने लगती है कि वो उसके अंदर कोई टैलेंट ही नहीं है, जिसकी वजह से उसे मूवी नहीं मिलती। यह बात सुनकर यास्मीन को भी काफ़ी बुरा लगता है, क्योंकि अब तक रघु ने बस उससे झूठे वादे किए। इसलिए यास्मीन डिसाइड करती है कि वो यह सब भूल कर अपने करियर पर फोकस करने लगेगी। लेकिन जब अगले दिन यास्मीन अपने शूट पर थी, तभी उसके डॉक्टर उसे बता दिया कि यास्मीन प्रेग्नेंट है। अब यह सुनकर यास्मीन काफ़ी शौक थी, वह समझ नहीं पा रही थी कि वो इस बारे में रघु को बताए या नहीं, क्योंकि रघु अपने काम में बहुत बिज़ी था और उन दिनों का झगड़ा भी हो गया था। इसलिए यास्मीन डिसाइड करती है कि वह अबॉर्शन करेगी। तभी माइका को पता चलता है कि रघु ने स्क्रू ढीला नाम की मूवी विक्टोरिया स्टूडियो के अंदर बनाई थी और अब वो मूवी रिलीज़ होने वाली थी। लेकिन रघु ना तो विक्टोरिया स्टूडियो को क्रेडिट दे रहा था और ना ही प्रॉफिट। अब यह देखकर माहिका रघु पर गुस्सा होती है क्योंकि वह चाहती थी कि प्रॉफिट उन्हें भी मिले, क्योंकि जो भी पैसे मूवी पर लगे थे वह विक्टोरिया स्टूडियो के थे और अगर उन उन, उन्हें पैसे नहीं मिले तो विक्टोरिया स्टूडियो लॉस में चला जाएगा। लेकिन वह समझ नहीं पा रही थी कि वो रघु को कन्विंस कैसे करेगी। लेकिन तभी माहिका की एक दोस्त से बताती है कि यास्मीन प्रेग्नेंट है। अब यह बात सुनकर माहिका समझ जाती है कि उसे रघु को किस तरह से मनाना है, इसलिए माइका रघु को ऑफ़िस पर बुलाती है और उसे कहती है कि अगर उसने प्रॉफिट शेयर नहीं किया तो वह मीडिया में बता देगा कि यास्मीन प्रेग्नेंट है। अब ये सुनकर रघु भी काफ़ी शौक में था, क्योंकि उसे भी इस बात के बारे में कुछ पता नहीं था। वह प्रॉफिट शेयर करने के लिए मान जाता है।
जिसके बाद रघु यास्मीन के पास जाता है और उसे डांटने लगता है। उसने ऐसा क्यों किया? जिस पर यास्मीन बताती है कि यह उसकी अकेले की गलती नहीं थी, लेकिन रघु उसने डांटने लगता है और कहता है कि इससे पहले कि यह खबर मीडिया में बाहर आए, वह इससे छुटकारा पा ले। अब ये बात सुनकर यास्मीन का दिल टूट जाता है। तभी वह माइका को देखते हैं जो अपने नए घर में शिफ्ट हो गई थी, क्योंकि रघु की वह मूवी काफ़ी हिट हो गई थी, जिसकी वजह से माहिका को स्टूडियो में काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट मिला था और इसी वजह से माहिका भी बहुत खुश थी। वही हम रघु को देखते हैं जो मीडिया वालों को बुलाता है और उन्हें बताता है कि जो नई मूवी आने वाली थी, जिसमें मंदिरा लीड रोल कर रही थी, उसे उसे एक और एक्ट्रेस ज्वाइन करने वाली थी, जिसके बाद वह मीना के वहाँ पर बुलाता है। यानी कि हमें पता चलता है कि मीना ने माहिका की मूवी छोड़ दी थी और वो रघु के साथ काम करना चाहती थी। मीना ने साथ साथ सत्या से, सत्या ने भी माहिका को मूवी छोड़ दी थी, क्योंकि वह उन दोनों को कहना था कि माहिका जो आउटसाइडर के लिए स्टैंड नहीं लिया था। अब यह बात जब माहिका को पता चलती है तो वो काफ़ी ज़्यादा शौक थी, क्योंकि वो समझ नहीं पा रही थी कि अपनी मूवी में कैसे कंप्लेंट करेगी। तो वही हम अरमान को देखते हैं जो सेट पर नहीं आया था, क्योंकि अरमान ने किसी एक्ट्रेस के साथ फ़ोटोज़ लिखे हुए और उसे पता, सबको पता चल गया था कि अरमान ने अपनी वाइफ को चीट किया है, जिसकी वजह से सभी लोग अरमान पर गुस्सा थे और बॉयकॉट करना चाहते थे, क्योंकि अरमान तात्या टोपे का रोल कर रहा था, लेकिन रियल लाइफ में वह अपनी वाइफ को चीट कर रहा था, जिसकी वजह से पब्लिक उस पर गुस्सा हो गई थी और भी उसकी मूवी, कोई उसकी मूवी नहीं देखना चाहता। अब यह न्यूज़ जब रघु को पता चलती है तब वह काफ़ी हंसने लगता है और हमें पता चलता है कि रघु ही अरमान का फ़ोटोज़ लीक करवाए थे, क्योंकि वह जानता था कि महिमा माहिका की मूवी कितनी इम्पोर्टेंट है और अब वह मूवी हिट नहीं होती है, माहिका को विक्टोरिया स्टूडियो बंद करना पड़ सकता है और इसी वजह से रघु ने यह सब किया था ताकि वह माहिका को दिखा सके कि विक्टोरिया स्टूडियोज़ में बिना नहीं, बिना रघु के बिना नहीं चल सकता और कहीं ना कहीं उसका यह प्लान सक्सेसफुल हो गया था, क्योंकि अरमान के अफेयर के बाद उसकी मूवी बनना काफ़ी मुश्किल था और अगर मूवी बनना बन भी गई तो हिट होना काफ़ी मुश्किल था। और इसी के साथ सीरीज़ का एंड होता है। इस सीरीज़ को चार ही एपिसोड रिलीज़ हुए हैं और आगे को, आगे के एपिसोड और जून में आने वाले हैं, तो जब भी वो आएंगे तब उसका एक्सप्लेनेशन भी आपको मिल जाएगा। अगर आपको इस सीरीज़ की स्टोरी में मेरा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो तो।